नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हमारे जो नौसेना प्रमुख हैं एडमिरल आर हरि, उनके बारे में, क्योंकि अभी हाल ही में इन्होंने गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव में पार्टिसिपेट किया और वहां पार्टिसिपेट करते हुए उन्होंने बड़ा ही एक महत्वपूर्ण काम किया। यह जो conclave था मुख्य रूप से यह केंद्रित था हिंद महासागर को लेकर के, उसकी सुरक्षा को लेकर के, उसकी चुनौतियों को लेकर के और वहाँ पर आपसी सहयोग को लेकर के। हम सभी देख रहे हैं कि लगातार लंबे समय से एक तरफ अमेरिका, वहीं रशिया, चाइना भी सब चाहते हैं कि हिंद महासागर वाले क्षेत्र पे डोमिनेंस बन जाए, किसी का तो बने एटलीस्ट। लेकिन उसी बीच क्या हुआ कि यह conclave हुई और इस conclave में भारत की तरफ से एक महत्वपूर्ण प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। जो प्रस्ताव है उसमें चार सिद्धांत हैं, जो चारों सिद्धांत हिंद महासागर के क्षेत्र और इसके आसपास के देशों के लिए प्रमुख हैं। तो आज की वीडियो में इसी की बात करेंगे कि क्या इन्होंने कहा, किस प्रकार से भारत आज के समय में हिंद महासागर को देख रहा है और किस प्रकार के सहयोग की अपेक्षा वह अपने बाकी आसपास के देशों से कर रहा है। हर एक पहलू पर नजर डालेंगे। क्लियर है इतनी बात आप सभी को? तो एक प्रश्न क्या हो सकता है यहाँ से, ये आपके सामने पूछा जा सकता है। काफी खास हो गई है यह conclave अपने आप में, तो यदि आप जानते हैं तो आंसर बिल्कुल कमेंट कर दीजिए, नहीं जानते तो बने रहिए अंत तक, आपको हर एक बात बताई जाएगी। चलिए समझते हैं। तो देखिए, जो यह conclave था यह चौथा संस्करण था गोवा मैरीटाइम conclave का। क्लियर है इतनी बात? इसकी थीम जो थी, थीम थी हिंद महासागर क्षेत्र में समुद्री सुरक्षा, यानी कि मेनली आप बात किसके लिए कर रहे हैं, हिंद महासागर वाले क्षेत्र के लिए। ठीक है, सामान्य समुद्री प्राथमिकताओं को सहयोगात्मक शमन ढांचे में बदलना, यानी कि जो हमारी समुद्री प्राथमिकताएं हैं, हम जो भी सोचते हैं, जानते हैं, समझते हैं हिंद महासागर के लिए, अब क्या करना है, उसको कन्वर्ट करना है एक स्ट्रक्चर के अंदर, जिससे कि हम आने वाले समय में आपसे सहयोग भी करेंगे, इसका सदुपयोग भी करेंगे, चुनौतियों से भी निपटेंगे और सभी के लिए एक उज्जवल भविष्य की कामना करेंगे। क्लियर है बात सभी को? यह conclave उनतीस से इकतीस अक्टूबर तक आयोजित की गई थी। इसमें भारत के साथ काफी देश शामिल थे। ठीक है, अगर हम यहाँ पे बात करें कि जो कौन कौन से देश थे, Bangladesh, Comoros, Indonesia, Madagascar, Malaysia, Maldives, Mauritius, Myanmar, मतलब आसपास वाले काफी सारे देश इसमें शामिल थे जिनका भी हित है हिंद महासागर के अंदर। ठीक है, और भारत की इसमें विशेष भूमिका थी, भारत में ही आयोजित हुआ है, तो हर एक पहलू जो है हमारे एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है यहाँ तक का। ठीक है, इतनी बात समझ लिया आपने अच्छे से, जान गए, वेरी गुड। चलिए अब हम समझते हैं कि भाई इन्होंने क्या बात कही जो इतना अधिक हाईलाइट हुई और हम लोग पढ़ना भी चाह रहे हैं। ठीक है, तो देखिए भारत आज जिस प्रकार से हिंद महासागर वाले क्षेत्र को देख रहा है, भारत के लिए तो देखिए यह क्षेत्र हमेशा से खास था। हम चाहे अपने प्राचीन इतिहास की बात करें, मध्यकालीन समय की बात करें या फिर आधुनिक काल की, हर एक समय में हिंद महासागर ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और भारत की उस समय हम देखते थे कि एक अपनी पृथक स्थिति हुआ करती थी, लेकिन आज भारत ने अपनी जो अप्रोच है वो बदली है। अप्रोच बदली इस प्रकार है कि जो हमारा Indian Ocean है, अब हम चाहते हैं कि सिर्फ भारत ही इसका ध्यान नहीं रखेगा या डोमिनेंस नहीं बनाएगा, और डोमिनेंस आप बना नहीं सकते, स्थिति बहुत अधिक बदल गई है। वो समय थोड़ी है अब ना कि ईस्ट इंडिया कंपनी आएगी, मर्जी से कहीं भी किसी को मारेगी, अपना कब्जा स्थापित कर लेगी। अब नहीं, साम्राज्यवाद नहीं है, ठीक है। तो क्या है, भारत चाहता है कि देखिए आप सब लोग भी ना यहीं पर ही रह रहे हैं, जब आप सब लोग यहीं हैं तो क्यों अकेला भारत ही सब कुछ सोचे, आप भी आइए, सहयोग कीजिए। हालांकि रणनीति क्या होनी चाहिए, किस दिशा में काम करना है, यह सब बात आपको हम बता देंगे। इस मामले में हम बहुत अच्छे हैं, सहयोग करेंगे तो सबके लिए अच्छा होगा। और बाहरी देश जैसे कि रशिया की बात करें, चाइना की बात कर रहे हैं हम लोग, या फिर अमेरिका की बात करें, तो इन सभी का जो डोमिनेंस है वह हम इस क्षेत्र में स्थापित होने से रोक सकते हैं। लेकिन रोकेंगे कैसे और क्या-क्या उपचार हम कर सकते हैं, वह बातें भी जरूरी हैं और आपसे एग्जाम में यह पूछी भी जा सकती है। तो देखिए चारों प्रस्तावों की बात करेंगे, किस किस में क्या क्या शामिल था। पहला इन्होंने जो प्रस्ताव किया, पहला जो सिद्धांत दिया इन्होंने, वह बताया कि देखिए समुद्री सुरक्षा सुनिश्चित करना हमारे लिए बहुत जरूरी है। लेकिन समुद्री सुरक्षा सुनिश्चित कैसे करेंगे, इन्होंने ये भी बताया। इन्होंने बताया कि दरअसल आप देखिए हमारे पास में कुछ ढांचे हैं, यानी कि हमारे पास कुछ बॉडीज, ऑर्गेनाइजेशन हमने बना रखी हैं हिंद महासागर के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं उनके ऊपर भार अधिक हो गया है। तो जब भार अधिक है तो वो ठीक से काम नहीं कर पा रहे, इसलिए ज़रूरी है कि जो हमारे नियामक और कानूनी ढांचे हैं जो हमने हिंद महासागर वाले क्षेत्र के लिए बनाए हैं, अब सबसे पहले ज़रूरी है कि हम एक टीम बनाएं। वो जो टीम होगी वो टीम उन बॉडीज़ के अंदर जो भी कमियां हैं, जिस क्षेत्र में वो भी लैक कर रहे हैं, जो सुधार किए जाने चाहिए, उनसे संबंधित जो भी बातें होंगी वह विचार हमारे मंच पे प्रस्तुत करेंगे। फिर हम लोग उस दिशा में काम करेंगे और हमारी जो बॉडीज हैं उनको हम इतना अच्छे से मजबूत कर देंगे कि केवल हिंद महासागर ही नहीं बल्कि हिंद महासागर से जुड़े सभी देशों के लिए एक खास क्षेत्र बन जाए, सबकी सुरक्षा हो और सबका विकास हो, सबके साझे हित इस क्षेत्र में छुपे हुए हैं। यह इन्होंने पहला यहाँ पर सिद्धांत प्रस्तुत किया। दूसरा सिद्धांत इन्होंने क्या दिया, इन्होंने कहा देखिए समुद्री क्षेत्र पूरी दुनिया में कोई भी हो, खतरे होते हैं, चुनौतियां होती हैं। हर एक चीज, चाहे नशीली दवाओं की हम लोग बात करें, चाहे टेररिज्म की बात करें या फिर कुछ और बात क्यों ना हो, हमारे पास खतरे हैं बहुत सारे जो हमारे जीवन में चुनौतियां बनी हुई हैं। और केवल और केवल हम ये क्यों माने कि वह सभी चुनौतियां भारत के लिए चुनौती है, जब आप भी आसपास में रह रहे हैं तो वह चुनौती तो आपके लिए भी चुनौती है। तो हम अकेले क्यों निपटे, आप भी सहयोग करें, हम बता रहे हैं कैसे करना, तो मिलजुल के निपटते हैं, सबके लिए सरल हो जाएगा। अब ऐसा थोड़ी करना है कि एक तरफ भारत लगा हुआ है, आतंकवाद से निपट रहा है समुद्री क्षेत्र में, वहीं दूसरा देश है जो पड़ोसी है, है हिंद महासागर का, वह उसको प्रोत्साहन दे रहा है। यह कहाँ की नीति हुई? आप तो अनीति कर रहे हैं हमारे साथ में, इसलिए सहयोग करेंगे सब अच्छा हो जाएगा। तो समुद्री खतरों एवं चुनौतियों के सामूहिक शमन के लिए जरूरी है कि हम बहुपक्षीय समुद्री रणनीति और संचालन प्रोटोकॉल को तैयार करें। महत्वपूर्ण बात अपने आप में।
तो कैसे काम होगा, कैसे चुनौतियों से निपटेंगे? तो गोवा मैरीटाइम conclave में तो आप आ ही रहे हैं, हर दो वर्षों में आप आते हैं, बातचीत होती है। तो सबसे पहले जरूरी है कि एक बहुपक्षीय समुद्री रणनीति हो। मैंने पहले ही कहा ना कि भारत अपने लिए के लिए नहीं सोच रहा, सबके लिए सोच रहा है। तो बहुपक्षीय समुद्री रणनीति यहाँ पर होगी और साथ साथ में संचालन प्रोटोकॉल जो बनाई जाएगी सबके लिए साझी होगी, सब मिलजुल कर तैयार करेंगे और उसका अनुपालन भी सब मिलजुल के करेंगे। यदि आप इतना कर लेते हैं, रणनीति अच्छी होगी, प्रोटोकॉल अच्छा होगा, सारे काम आने वाले समय में अच्छे हो जाएंगे, क्योंकि सभी पे दायित्व बढ़ जाएंगे। ठीक है, दूसरी बात इन्होंने कही। तीसरी यहाँ पे सिद्धांत क्या दिया, इन्होंने कहा कि हमारा जो हिंद महासागर क्षेत्र है उसमें उत्कृष्टता केंद्र के साथ क्या करना है, सहयोगात्मक प्रशिक्षण कार्यों को हम लोग को शुरू करना है। ठीक है, अभी क्या है कि हम लैक करते हैं, चीजों को नहीं जानते समझते, चुनौतियां हमें पता है, लेकिन चुनौतियों से पहले जरूरी है कि रिहर्सल ही हो जाए, है ना। तो रिहर्सल को तैयार करने के लिए क्या करना है, प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करने हैं, अपनी टीम बनानी है, एक अच्छी खासी फोर्स तैयार करनी है इस क्षेत्र के लिए, उसको ट्रेनिंग देनी है जिससे कि उसको पता हो कि कौन कौन सी चुनौतियां हैं और किस किस चुनौती से कैसे निपट सकते हैं हम। प्रशिक्षण मिलेगा तो हर एक चीज ठीक हो जाएगी। इसके अलावा इन्होंने साथ साथ में चौथा सिद्धांत ये भी प्रस्तुत किया कि देखिए सामूहिक समुद्री दक्षताओं की हमें आवश्यकता है। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ स्पष्ट किया कि देखिए कोई भी एक देश हर एक क्षेत्र में महारथी नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है कि मतलब एक ही देश पर्यावरण का मुद्दा भी संभाले, एक ही देश संभाल रहा है आतंकवाद का, एक ही देश संभाल रहा है हिंद महासागर के अंदर नशीली दवाओं का, नहीं संभव है। हो सकता है कि आप हमें नशीली दवाओं के कंट्रोल करने में मदद कर दें, हम पर्यावरण में सहयोग कर देंगे, कोई दूसरा देश किसी और एस्पेक्ट को संभालेगा, कोई दूसरा देश हिंद महासागर में सुरक्षा सुनिश्चित करेगा। तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे, सामूहिक दक्षताओं को देखेंगे, कौन कौन सा देश क्या क्या कर सकता है, उसके ऊपर दायित्व दे दिया जाए और फिर मिलजुल करके हम बाकी सभी समस्याओं से निपट सकते हैं। यह इन्होंने साफ साफ कहा। तो सामूहिक समुद्री दक्षताओं को उजागर करने की दिशा में मौजूदा बहुपक्षीय संगठनों के माध्यम से संचालित की जाने वाली गतिविधियों का लाभ उठाना। ठीक है, तो आपसी दक्षताओं को समझते जानते हुए आगे बढ़ना है और साथ साथ में जो हमारे बहुपक्षीय संगठन है उनकी जो नीतियां हैं, जो कार्यक्रम है, उनसे लाभ उठाना है और हिंद महासागर वाले क्षेत्र को मजबूत कर देना है, यह हम कर सकते हैं। तो यह चारों सिद्धांत जो हैं यह भारत ने प्रस्तुत किए और सभी आज के समय में भारत का लोहा तो मान ही रहे, यह हमें क्लियर पता है। क्लियर है बात। तो चारों के चारों सिद्धांत आपके आने वाले समय में एग्जाम में बहुत मदद करेंगे। यह भारत की अप्रोच है। आज के समय में भारत हिंद महासागर को इस नजरिए से देख रहा है। आने वाले समय में हो सकता है कि आपको जीएस वन ज्योग्राफी वाले सेक्टर में या फिर आपका ऑप्शनल अगर ज्योग्राफी है तो वहां भी आपसे सीधा सीधा प्रश्न पूछ सकता है कि वर्तमान परिवेश में भारत हिंद महासागर को किस नजरिए से देख रहा है। तब आप वहां पे ये सब बातें लिखेंगे तो एग्जामिनर को लगेगा वाह, जो हमारा यहाँ पर एस्पिरेंट है ये तो बहुत अच्छा पढ़ा लिखा है, जानता है, समझता है चीज़ों को, अच्छा एनालिसिस किया है इसने।
तो अंक अच्छे दिए जाए इसे, यह सब काम आपके साथ वहां होंगे। क्लियर है इतनी बात आप सभी के लिए। थोड़ी सी बात गोवा मैरीटाइम conclave की कर लीजिए, क्या पता प्री में भी पूछ ले। तो देखिए भारतीय नौसेना ने ही पहल की थी, कहा था कि ऐसा कुछ होना चाहिए, ठीक है, जो हमारे समुद्री क्षेत्र को सुरक्षित करेगा। तो यहाँ पर सभी देशों के अभ्यासकर्ताओं और शिक्षाविद आते हैं, अपने ज्ञान को साझा करते हैं और मिलते जुलते हुए हम लोग सारा सारा कार्यक्रम चला रहे हैं, क्योंकि अब हमारे लिए एक अपना बहुराष्ट्रीय मंच हो गया है जहाँ पे हम सब बात कर लेते हैं। हालांकि इसका आयोजन द्विवार्षिक होता है, यानी कि दो वर्षों में एक बार conclave होती है। सबसे पहली conclave 2017, फिर 2019, फिर 2021 में हुई और अब हम जानते हैं कि 2023 में conclave हुई है यहाँ पर कंप्लीट। क्लियर है बात आप सभी लोगों को? तो जो अभी था मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि यह चौथा संस्करण था और चौथे ही संस्करण में हमारे नौसेना प्रमुख ने यहाँ पर चार सिद्धांत दे दिए हैं। क्लियर है इतनी बात? उम्मीद करता हूँ कि अब आप लोगों को मैंने शुरुआत में जो प्रश्न दिखाया था, अब आप इस प्रश्न का आंसर सरलता से दे सकते हैं। ठीक है, तो जल्दी से आप लोग को क्या करना है, इसका आंसर जो है वह कमेंट कर दीजिए। काफी इजी सा प्रश्न लाया हूं आपके लिए। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। जितनी महत्वपूर्ण बातें थी इस वीडियो के अंदर या इस टॉपिक के अंदर, हर एक बात आपसे साझा कर ली गई है। हालांकि बिल्कुल इसी का इंतजार था, आंसर चाहिए होगा। देखिए यह आपके प्रश्न का आंसर है। ठीक है, तो कितने लोगों ने सही दिया, प्रश्न समझने में कहाँ गड़बड़ हुई, हर एक चीज़ को एनालिसिस करते रहिएगा। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, कुछ नई बातें करेंगे और ऐसे ही जानते समझते हुए आगे बढ़ते रहेंगे। Thank you so much.